Hello everyone, Chataka Rasoi में आज हम बनाएँगे सर्दियों के बहुत ही खास बाजरे के आलू के पराठे। Bajre Ki Roti तो आप सभी ने बहुत बार खाई होगी, पर आज हम बनाएँगे Chataka Rasoi में बाजरे के स्टफ्ड पराठे और इन्हें बेलना बहुत ही आसान होगा। मैं आज आपको बहुत ही आसान सी एक ट्रिक बताऊँगी जिसके ज़रिए आप बाजरे के पराठे बहुत आसान तरीके से बना पाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। इसके लिए यहाँ हमने लिया है बाजरे का आटा। ये प्योर आटा है, इसमें हमने कुछ मिक्स नहीं किया है और थोड़ा सा हमने इसमें डाला नमक और अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छी तरह से गूंथ लेंगे। गूंथना आपको ऐसे है जैसे कि आप नॉर्मल अपने घर में रोटी पराठे का आटा लगाते हैं, उसी तरह से आपको इसे गूंथना है। पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा क्योंकि एक साथ ज़्यादा पानी डल जाएगा तो ये आटा बहुत ज़्यादा ढीला। और आप जब ये सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे तो हम ना इसको बहुत ही अलग तरीके से गूंथेंगे थोड़ा सा। आपको ना इसे मसलना है। ये देखिए, इस तरह से पहले आपको इसे उंगलियों से अच्छी तरह से मसलना है, फिर किसी बड़े बर्तन में करके आप ये देखिए धीरे धीरे आपको हथेली से इस तरह से इसे रगड़ना है। ये जो है ये मेन प्रोसेस है बाजरे के पराठे बहुत आसान तरीके से बनाने का। ये देखिए, आप देख सकते हैं पहले हथेली से इसको रगड़ते हुए आपको तोड़ना है, फिर मिक्स कर दीजिए, फिर दोबारा उसे घुमाकर इस तरह से तोड़िए और मिक्स कर दीजिए। ये प्रोसेस आपको 10 से 12 बार करना है और इसे करने के बाद जब ये हमारा डो है ये थोड़ी देर बाद आपको सॉफ्ट लगेगा, आप फिर इसे ढक कर रख दीजिए। अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो स्टफिंग के लिए मैं आपको एक टिप दूंगी, आलू जब भी आप यूज़ करें आलू को कद्दूकस कर लें, फिर आप उसमें डाल दें मसालों में नमक, अदरक, हरी मिर्च, लाल मिर्ची पाउडर। आपको तीखा पसंद हो तो आप अपने हिसाब से मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर और जो भी मसाले आप और ऐड करना चाहें वो भी कर सकते हैं और हरा धनिया भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आप तैयार कर लीजिए। आलू की स्टफिंग आपको कद्दूकस करके ही बनानी है क्योंकि अगर आप हाथ से मैश करके बनाएंगे तो उसमें थोड़ी सी गुठलियाँ रह जाती हैं और उससे हमारा जो पराठा है वो फट जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, कद्दूकस करके आलू की स्टफिंग तैयार करनी है। ये देखिए, बस अच्छी तरह से अब हम इस स्टफिंग को मिक्स कर लेंगे और बस हमारी स्टफिंग तैयार है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। और ये देखिए, यहाँ हमने आटे का एक पार्ट लिया, बड़ी सी बॉल ले ली और उसको हमने हाथ से प्रेस कर दिया, उसमें स्टफिंग रख दी।
अब ये देखिए, आपको देखना है, इसमें देखिए अगर थोड़ा सा भी टुकड़ा आपको लगे कि हार्ड है वो आप निकाल दीजिए और धीरे धीरे अंदर की साइड इसे प्रेस करते हुए इस तरह से दबाकर बंद कर दीजिए। ये सब आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये ही सभी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हमारे पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब ये देखिए, हमने यहाँ ट्रांसपेरेंट वाली एक थैली ली है और उसको हमने चकले पर रख लिया है और उस पर हमने एक साइड लगा दिया है ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल या घी जो लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। और फिर आप उस पर रख दीजिए ये लोई और इस पर भी ऊपर से थोड़ा सा घी या ऑयल लगा दीजिए। और अब ये जो थैली है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे कि आधा पार्ट जो है थैली का नीचे रहेगा और आधा इस लोई के ऊपर आ जाएगा। ये देखिए, इस तरह से आपको थैली को फोल्ड करना है। बहुत ही इजी ट्रिक है ये। इस तरह से आप पराठे बनाएंगे तो आपके पराठे आसानी से और बहुत सुपर फास्ट बन जाएंगे। आपको विश्वास ही नहीं होगा कि बाजरे के आलू के पराठे बनाना इतना आसान भी हो सकता है। ये देखिए, हल्का सा हाथ से प्रेस कर दिया, फिर हम इसे बहुत सॉफ्ट हैंड से बेलन से बेल लेंगे। ये देखिए, और आपको पराठे को घुमाना हो तो आप थैली को घुमा दीजिए, आपको पराठे को उठाने की ज़रूरत नहीं है। थैली को आप घुमाते जाइए और धीरे-धीरे पराठे को बड़ा करते जाइए। ये देखिए, शायद आपने इससे आसान तरीका आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। ये देखिए, पराठा बिल चुका है। ऊपर वाली लेयर हमने थैली की हटा दी है। सेकंड लेयर हटाने के लिए पहले आप तवा हीट करके रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा देर हाथ पर इस पराठे को नहीं रखना है, ये टूट जाएगा। तो जब आपका तवा हीट हो जाए तब आप इस तरह से हाथ पर पराठे को पलटकर थैली से अलग कर लीजिए। और ये देखिए, बस अब हम इसे डाल देंगे तवे पर। हाँ, जब आप इसे तवे पर डालें तो पहले से उस पर घी या रिफाइंड लगाकर ग्रीस कर लीजिएगा, वरना ये चिपक जाएगा। और जब ये लगे आपको सिक गया है तब आप इसे पलट दीजिए। ये देखिए, ये दोनों साइड से बहुत अच्छी तरह से सिक चुका है। अब हम इस पर लगाएंगे घी और इसको हम सेक लेंगे। धीमी आंच पर आप सेकेंगे, क्योंकि धीमी आंच पर जब ये पराठा सिकता है तो बहुत ही कुरकुरा भी बनता है और बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है इसमें। ये देखिए, धीमी आंच पर जब ये पराठा सिक जाएगा तब आप देखिएगा कितना आसान तरीके से ये हमारा पराठा बनकर तैयार हो चुका है। अच्छी तरह से आप इसे प्रेस करके सेक लीजिए।
अगर आपने एक बार ये बाजरे के आलू का पराठा बनाकर खा लिया तो आप रोटी खाना भूल जाएँगे। आप ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स ये रेसिपी। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए, अब ये बाजरे का पराठा मैंने सर्व किया है रायता, सब्ज़ी, मिर्ची का अचार और आलू मटर की सब्ज़ी के साथ। ये सारी ही चीज़ें सर्दियों की बहुत ही ख़ास चीज़ें होती हैं और मैं अब आपको दिखाती हूँ हमारे पराठे के अंदर जो स्टफिंग हमने फिल की थी, ये देखिए कितनी अच्छी तरह से पूरा पराठा हमारा स्टफ्ड है। कहीं भी ऐसा नहीं है कि इस पराठे में स्टफिंग नहीं हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए।